नमस्कार दोस्तों welcome back to Ridaan's mom garden. तो दोस्तों देखिए, बरसात शुरू हो गई है और सभी plants कितने अच्छे से सभी plants में ग्रोथ हो रही है। ये मेरा तुलसी जी का पौधा है और दोस्तों ये गर्मियों में काफ़ी इसके लीफ के साइज़ छोटे-छोटे हो गए थे और थोड़ा काला-काला भी पड़ गया था, लेकिन जैसे ही बारिश शुरू हुई देखिए फिर से ये बहुत अच्छे से इसमें ग्रोथ हो रही है। और दोस्तों जैसे कि मैंने अपने पिछले वीडियो में भी बताया था, जितना भी हम फर्टिलाइज़र दे प्लांट को, लेकिन जो बारिश का पानी है उसकी बात ही अलग होती है। बारिश के पानी में बहुत ज़्यादा न्यूट्रिएंट होता है, जिससे हमारे plants बहुत अच्छे से ग्रो करते हैं। और देखिए तुलसी जी का ये पौधा कितने अच्छे से इसमें ग्रोथ हो रही है। और दोस्तों ये फूल बने हैं, तो हमें ये फूल क्या करने चाहिए? ये मंजरी कहा जाता है इन फूलों को। और जो हमारे पूर्वज थे वो भी कहते हैं कि तुलसी जी के आ, मंजरी से तुलसी जी को दर्द होता है। इसका मतलब ये है कि जैसे ये फूल जो बन जाते हैं, इसको अगर आप सीड रखना चाह रहे हैं तब तो आप रखिए, ये फूल को इस पे रहने दीजिए, ये बाद में सीड बन जाएंगे। अगर आपको सीड नहीं चाहिए तो इसको तुरंत हटा दीजिए, क्योंकि ये फूल ऐसे ही रहेंगे इसमें तो सीड बन जाएंगे और plants अपने सारे न्यूट्रिएंट जो है वो सीड बनाने में लगा देगा, तो लीव्स वगैरह अच्छे से ग्रो नहीं होगी, फोलिएज कम हो जाएगा। तो इसलिए अगर आपको सीड रखना है, सीड चाहिए तब तो आप थोड़ा सा रख लीजिए, लेकिन अगर आपको सीड नहीं चाहिए तो आप इन सभी मंजरी को हटा दीजिए, क्योंकि फ्लावर तुलसी जी के जो है लीव्स ये काफ़ी मेडिसिनल वैल्यूज होते हैं, काढ़ा में यूज़ होता है और कितनी दवाइयाँ भी बनती है। इसके मेडिसिनल यूज़ से कोई अनजान नहीं है और लगभग सभी के घर में ये प्लांट पाए जाते हैं। श्यामा तुलसी और रामा तुलसी लगभग सभी के घर में पाए जाते हैं और सभी लोग रखते हैं, पूजा करते हैं, जल चढ़ाते हैं। तो हमारे हिंदू संस्कृति के हिसाब से काफ़ी शुभ माना जाता है। और इसमें पानी दे, कहते हैं कि मंगलवार और रविवार को इसमें पानी नहीं देना चाहिए, छूना नहीं चाहिए, लेकिन मुझे ऐसा नहीं लगता है, क्योंकि अगर आप डेली इसमें पानी देंगे तो ओवर वाटरिंग की वजह से प्लांट ख़राब हो जाता है, शायद यही लॉजिक है। और लेकिन क्या है कि बड़े लोग कहते आए हैं तो अब आदत हो गई है। मैं भी मंगलवार और रविवार को तुलसी के प्लांट में प्लांट को छूती नहीं हूँ। लेकिन मैं ऐसा कुछ मानती नहीं हूँ कि नहीं छूना चाहिए, लेकिन एक जो प्रथा बन गया है, बचपन से यही सुना है, इस वजह से मैं भी फॉलो करती हूँ। और तुलसी जी में दोस्तों ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती, मतलब मॉइस्चर मेंटेन रहे, पानी चाहिए, मॉइस्चर मेंटेन रहे, लेकिन ज़्यादा सौगी ना हो। तो इसलिए शायद हफ्ते में दो दिन पानी इसमें ना दे के आ, पानी का जो मिट्टी में पानी का जो मॉइस्चर लेवल है वो मेंटेन करने के लिए शायद ये लॉजिक होगा, मुझे लगता है। आप प्लीज़ कमेंट में बताइएगा ये क्या सही है या कुछ और बात है, प्लीज़ बताइएगा। और दोस्तों तुलसी जी के प्लांट में कहते हैं कि एक ब्लैक कलर का माइट्स अटैक करता है, लेकिन मैं आज तक ये तुलसी के पौधे ये पाँच साल से ऊपर हो गया, लगभग छः साल होने को आए, एक भी इसमें इंसेक्ट वगैरह अटैक नहीं किए हैं। अगर इंसेक्ट अटैक करे तो आप नीम ऑयल स्प्रे कर सकते हैं। और तुलसी जी का जो है विंटर इसका डोर्मेंसी पीरियड होता है, जब कड़ाके की पंद्रह बीस दिन का जो कड़ाके की ठंडी पड़ती है उस टाइम में इस पे जो है बहुत सारे लोग कहते हैं कि इसमें चुनरी उड़ा देनी चाहिए। एक पूजा भी होता है तुलसी विवाह, उसमें चुनरी भी उड़ाई जाती है। मुझे लगता है उसका भी यही लॉजिक है कि जो ओस है वो प्लांट पे डायरेक्ट ना पड़े और प्लांट ओस से बच जाए, तो ये होगा। लेकिन हम लोग वो भी पूजा करते हैं, मानते हैं, तो यही सब है। और धूप जो है सुबह के तीन से चार घंटे के धूप इस पे पड़े तो सफिशेंट है। और जितने भी ये मंजरी है इसको आप रेगुलर कट करते रहिए। मैं हमेशा इसको कट कर देती हूँ, इसलिए शायद ये मेरा प्लांट पाँच छः साल से बचा हुआ है। क्योंकि बहुत सारे लोग कहते हैं कि हमारी तुलसी जी एक ही सीज़न चलती हैं, उसके बाद सूख जाती हैं। तो उसका रीज़न है कि ये फूल का रहना। फूल अगर आप इसको ऐसे ही छोड़ देंगे तो ये सारे न्यूट्रिएंट जो है सीड बनाने में यूज़ करेंगे। तो इस वजह से ये जितने भी ये फ्लावर सब है इसको आप हटा दीजिए। और दोस्तों अगर आपको दूसरा प्लांट बनाना है, मल्टीप्लाई करना है, तो आप इस सीज़न में कटिंग से भी कर सकते हैं, कटिंग भी लग जाती है और सीड से भी ग्रो कर सकते हैं। जैसे ये मेरा प्लांट है दोस्तों, ये मैंने सीड से ग्रो किया था और ये भी काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो गया है, देखिए। तो इसमें भी काफ़ी ज़्यादा ये फूल बन गए हैं, तो इसको मैं हटा दूँगी। तो दोस्तों तुलसी जी का पौधा घर में रखिए, शुभ होता है, मेडिसिनल वैल्यूज़ बहुत है। तो आशा करती हूँ आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि आगे जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आ जाए। Thank you and happy gardening.